हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल में। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आप Gwalior शहर के Gwalior दुर्ग के बारे में जानकारी दूंगी। दोस्तों Gwalior Madhya pradesh राज्य का एक जिला है। Gwalior एक आधुनिक शहर है। आज मैं आपको Gwalior किले के बारे में जानकारी दूंगी। Gwalior किले में बहुत सारी जगह है जहां पर आप घूम सकते हैं। Gwalior किले की प्रमुख जगह, पहला gwalior kila. यह Gwalior शहर का एक मुख्य पर्यटक आकर्षण है। Gwalior का किला Gwalior शहर का ऐतिहासिक स्मारक है। ये ये किला गोपाचल नामक पर्वत पर स्थित है। इस किले का निर्माण आठवीं शताब्दी में मानसिंह तोमर ने किया था। यह किला लाल बलुआ पत्थर से बना है। यह किला शहर की हर दिशा से दिखाई देता है। यह किला तीन सौ पचास फीट की ऊंचाई पर स्थित है। इस किले में जाने के दो रास्ते हैं। पहला Gwalior गेट कहलाता है और दूसरा उरवई गेट। Gwalior गेट से सिर्फ पैदल जाया जा सकता है और उरवई गेट से गाड़ियों से जाया जा सकता है। दूसरा Assi Khamba Ki Baori. Gwalior दुर्ग पर स्थित यह ऐतिहासिक बावड़ी है। यह बावड़ी राजा मानसिंह महल के दक्षिणी पश्चिमी कोने पर स्थित है। इस स्मारक को अस्सी खंबे की बावड़ी कहा जाता है। इस बावड़ी में एक शिव मंदिर था। इसे सोलहवीं सदी में राजा मानसिंह तोमर के शासनकाल में बनाया गया था। जब Gwalior दुर्ग पर मुगलों का कब्जा हो गया तो इस बावड़ी को जेल में तब्दील कर दिया गया था। तीसरा दरगाह हजरत ख्वाजा कानून साहिब। यह Gwalior दुर्ग में स्थित एक दरगाह है जिसे ख्वाजा कानून साहिब नगोरी की याद में बनाया गया है। यह दरगाह Gwalior किले परिसर में गुरुद्वारे के पास स्थित है। यह एक अच्छी जगह है। चौथा भीम सिंह राणा की छतरी। यह छतरी गोहद राज के शासक भीम सिंह राणा की याद में बनाई गई है। भीम सिंह ने सत्रह सौ चालीस में Gwalior किले पर कब्जा कर लिया था। सत्रह सौ चौवन में भीम सिंह ने किले में भीमताल का निर्माण किया। भीमताल के पास ही इस छतरी का निर्माण कराया गया है। पांचवा Karan Mahal. Gwalior किले में Karan Mahal एक महत्वपूर्ण स्मारक है। कर्ण महल का निर्माण तोमर वंश के दूसरे राजा कीर्ति सिंह ने करवाया था। इन्हें कर्ण सिंह के नाम से जाना जाता था, इसलिए इस महल का नाम Karan Mahal पड़ा। छठवां गरुड़ स्मारक। Gwalior किले में तेली मंदिर के पास ही में गरुड़ स्मारक है जो विष्णु को समर्पित है। इसमें मुस्लिम और भारतीय वास्तुकला का मिश्रण है। सातवां गोपाचल रॉक कट जैन स्मारक। गोपाचल रॉक कट जैन स्मारक Gwalior किले के निकट सिंधिया स्कूल के पूर्व में सड़क के किनारे चट्टानों पर स्थित है। इस पर्वत पर जैन तीर्थकार की अति विशाल मूर्तियां बेहद खूबसूरती से और बारीकी से गढ़ी गई है। यह स्मारक सातवीं से पंद्रहवीं शताब्दी के बीच बनाया गया है। यह Gwalior किले के दक्षिण में स्थित है। आठवां Suraj Kund. Gwalior में Suraj Kund Gwalior किले में स्थित एक पानी का कुंड है। ऐसा माना जाता है कि इस कुंड के पानी में जादुई शक्तियां होती हैं। कुंड का पानी एक औषधीय पानी के रूप में कार्य करता है जो पुरानी बीमारियों को ठीक करता है। सूरज कुंड के आसपास का वातावरण काफी आकर्षक है। माना जाता है कि कुंड का निर्माण पंद्रहवीं शताब्दी में हुआ था।
नौवां सिद्धाचल गुफाएं। यह गुफा Gwalior में ग्वालियर किले के अंदर उत्तर पश्चिमी दीवार पर स्थित है। यह स्थल गोपाचल रॉक कट जैन स्मारक के उत्तर में लगभग दो किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ पर जैन स्मारक और मूर्तियाँ हैं। ये सातवीं शताब्दी में बनाए गए थे, लेकिन ज्यादातर मूर्तियाँ पंद्रहवीं शताब्दी में बनी हैं। यह प्रतिमाएं सभी चौबीस तीर्थकारों को दर्शाती हैं। दसवां Gujari Mahal. Gwalior में स्थित Gujari Mahal भारत के प्रसिद्ध पुरातात्विक संग्रहालयों में से एक है। यह इमारत वास्तविक रूप से एक महल थी जिसका निर्माण राजा मानसिंह ने अपनी पत्नी मृगनयनी के लिए करवाया था, जो एक गुजर थी। अतः इस महल का नाम Gujari Mahal पड़ा। वर्ष उन्नीस सौ बाईस में पुरातात्विक विभाग द्वारा इसे एक संग्रहालय में बदल दिया गया। ग्यारहवां सास बहू मंदिर। सास बहू मंदिर Gwalior किले के पूर्वी ओर स्थित है। इस मंदिर को सास बहू मंदिर, सहस्त्रबाहु मंदिर या हरि सदनाम मंदिर भी कहा जाता है। इस मंदिर का निर्माण लगभग ग्यारहवीं शताब्दी में कच्छप घाट वंश के राजा महिपाल द्वारा जुड़वा मंदिरों का निर्माण किया गया था। मंदिर के दरवाजे पर भगवान ब्रह्मा, विष्णु और देवी की नक्काशी की गई है। यहाँ पर दो मंदिर है, जिनमें से एक मंदिर बड़ा है और एक मंदिर छोटा है। यह मंदिर स्थानीय लोगों के साथ पर्यटकों के भी आकर्षण का केंद्र है। बारहवां Teli Ka Mandir. Teli Ka Mandir Gwalior दुर्ग के परिसर में स्थित एक प्राचीन हिंदू मंदिर है। यह मंदिर विष्णु, शिव और मृतिका को समर्पित है। इस मंदिर का निर्माण प्रतिहार सम्राट मिहिर भोज ने कराया था। मंदिर की ऊंचाई लगभग बयासी फीट है। तेरहवां Gurudwara Datta Bandi Choodh. यह गुरुद्वारा Gwalior किले के अंदर स्थित है। दाता बंदी छोड़ गुरुद्वारा गुरु हरगोविंद सिंह की याद में बनाया गया था। यह गुरुद्वारा विशेष रूप से बड़ा और भव्य है, जिसमें मुख्य भवन में रंगीन कांच के साथ पूरे भवन को संगमरमर से निर्मित किया गया है। चौदहवां Jahangir Mahal और shahjaha mahal. Gwalior दुर्ग में जहांगीर और shahjaha mahal स्थित है। यह महल सत्रहवीं शताब्दी में बनाए गए थे। दोनों महलों में मुगलकालीन कला देखने मिलती है। दोनों महलों के प्रवेश द्वार पर मेहराब बने हुए हैं। यह महल एक दूसरे से आपस में जुड़े हुए हैं। महल के बीच में बड़ा आंगन भी बना हुआ है। इसके चारों ओर आयताकार कक्षों की श्रृंखला बनी हुई है। पंद्रहवां उर्वशी मंदिर। उर्वशी किले में एक मंदिर है जिसमें विभिन्न मुद्राओं में बैठे तीर्थकारों की कई मूर्तियां हैं। पद्मासन की मूर्ति में जैन तीर्थकारों की चौबीस मूर्तियां विराजमान हैं। सोलहवां Man mandir Mahal. Man mandir Mahal Gwalior दुर्ग में स्थित एक प्रसिद्ध स्मारक है। Man mandir Mahal तोमर वंश के राजा महाराजा मानसिंह ने पंद्रहवीं शताब्दी में अपनी प्रिय रानी मृगनयनी के लिए बनवाया था। इस महल को एक प्रिंटेड पैलेस के रूप में जाना जाता है क्योंकि Man mandir Mahal में टाइलों का उपयोग किया गया है। इस महल के तहखाने में एक कैद खाना भी है। इस महल में एक तालाब है जिसे जौहर कुंड कहा जाता है। सत्रहवां हाथी पोल गेट। हाथी पोल गेट किले के दक्षिण पूर्व में स्थित है। इस गेट को राव रतन सिंह ने बनवाया था। इसका नाम हाथी पोल गेट इसलिए रखा गया क्योंकि इसमें दो हाथी बिगुल बजाते हुए एक मेहराब बनाते हैं।
अठारहवां Vikram Mahal. Vikram Mahal को विक्रम मंदिर के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि महाराजा मानसिंह के बड़े बेटे विक्रमादित्य सिंह ने इस मंदिर को बनवाया था। विक्रमादित्य सिंह शिव जी के बड़े भक्त थे। मुगल काल के समय में इस मंदिर को नष्ट कर दिया गया था, लेकिन बाद में Vikram Mahal के सामने खुली जगह में इस मंदिर को फिर से स्थापित किया गया।